नजस्तान में Special Operation Group यानि की SOG के ADG विजे कुमार सिंग विके सिंग भी कहते हैं उनको राष्ट्रपदी पदक से समानित किया जा रहा है और साथ ही 15 और खाकी वर्दिवाले उन पुलिस कर्मियों को समानित किया जाएगा जिन्होंने अपने सराने परियास और सराने कारे से ब पजिनलाज सरकार जब आई थी तो उनको ADG के पदबर नुक्त किया गया था इसके बाद उन्होंने लगा तार आट महीने में राजस्तान में कुल बारा जो गैंग है पेपर लीक की बारा अलग अलग जो भरती है उनमें जो पेपर लीक हुए तो उसका खुलासा किया था बंड़ा फोड किया था और यहां तक उन्होंने राजस्तान पुलीस की अकेडमी में भी छापा मार करके सब को चोका दिया था ऐसाई भरती परीक्षा 2021 का पेपर लीक इतनी बड़ी गुत्ती बना हुआ था नहीं सरकार के आने के बाद जब वो न्यूक थी और उसके जागर जैपूर में जोदपूर में और किशनगड में जाकर कि उन्होंने च्छापा मारा था और 15 ट्रेन ही साई को उन्होंने गिर्फतार किया था यह उनकी बड़ी उपलब्दी है और इसलिए विजय कुमार सिंग को राष्टपदी पदक्स से समानित किया जाएगा सव पुलीस कर्मियों को पुलीस जो पदक है उसे समानित किया जाएगा साथ ही एडीजी जो विके सिंग है उनको भी राष्टपती पदक से समानित है वो किया जा रहा है और वहीं आपको बता दे जो पंद्रह साल से बड़ा जो एक नकल का गिरो था उस सब को उन्होंने एक पूरी गुति को विके सिंग ने खोल के रख दिया और गड़्पडियों नहीं की सबको सुल जाया और सामने सारे जो अभी तक भर्थी में बड़्बडी चलती ती सारे जो रह से राज है उनको खोल के रख दिया ऐसी के चलते उनको राष्ट्रपती पदक से समानित किया सोजी के एडिजी विजेकुमार सिंग आखी कौन है विजेकुमार सिंग एक बार आईए उनको उनके बारे में पूरी जानकारी है वो चुटा लेते हैं उनीसो सतान में बैच के आईपी सदिकारी मुल्डूप से बिहार के रहने वाले हैं विकिसिंग ट्रांस्पोर इंजिनिरिंग में एम्टेक करी हुई है और सिविल इंजिनिरिंग में बी टेक हुई इसके बाद वे एस्पी के तौर पर भरतपूर में उनको पहली पोस्टिं पर वो बिहार के हुए थे और वहीं 2015 में विकिसिंग एक बार फिर राजस्तान लोटते हैं और सिवी में तीन साल तक वो आईजी के पर पर तैनात रहते हैं उसके बाद जैपूर रेंजी आईजी के तौर पर वो पोस्टेट रहे और वहीं 2021 से 2013 में ट्रैफिक एडिजी र करकार आती है तो बसे लाद शर्मा ने उनको एडिजी एटीएस और एसुजी का जो है वो एडिजी उनको बना लेती है थैने वाद